नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। आज हम डिस्कस करेंगे IDBI BANK के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए या नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं और इसके प्राइवेटाइजेशन से रिलेटेड क्या लेटेस्ट न्यूज़ है गाइस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारे के सारे पॉजिटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी जो है पॉजिटिव में गाइस। सो गाइस, आपको पता है गवर्नमेंट जो है इस शेयर में डिसइन्वेस्टमेंट करेगी और जो है प्राइवेट प्लेयर वो स्टेक खरीदेंगे। गाइस, इससे जो है कंपनी के शेयर में आपको एक रैली आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है गाइस, लेकिन हमने आपको कहा है उतनी कन्विक्शन वाली रैली आपको देखने को नहीं मिलेगी। और ऊपर से अभी जो डिस इस जो गवर्नमेंट डिसइन्वेस्टमेंट करने वाली थी वो थोड़ी डिलेड होगी, जिसकी वजह से आपको पता है शेयर में आपको थोड़ा पेन देखने को मिल रहा है, लोगों का जो है पेशेंस जो है कम हो रहा है और इसकी वजह से आपको इसमें एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो गाइस, मेरे आपको यही राय रहेगी, अगर प्राइवेट प्लेयर इस शेयर को खरीदता है तो वो डिपेंड करेगा किस वैल्यूएशन पे इन्वेस्टमेंट करता है और किस वैल्यूएशन पे स्टेक को खरीदता है। अगर अच्छी खासी वैल्यूएशन इस बैंक को मिलती है तब आपके इन्वेस्टमेंट है उससे फ़ायदा होगा। लेकिन गाइस, अगर अभी हम बात करें तो कंपनी में हमें ज़्यादा कन्विक्शन नहीं दिख रहा, हमें नहीं लगता कंपनी में ज़्यादा रैली उसके बाद भी आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि कंपनी में जो वॉल्यूम्स है उतनी मात्रा में नहीं आ रही। तो मेरी आपको यही राय रहेगी, अगर आप लोग जो है long term point of view से इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप बेफिक्र होकर जो है इन्वेस्टमेंट कीजिए। लॉन्ग टर्म में ये शेयर जो है आउट परफॉर्म करने की क्षमता रखता है, क्योंकि अब ये प्राइवेट प्लेयर आएगा तो कंपनी की जो कैपेसिटी है वो भी बढ़ेगी, कंपनी के जो वर्किंग मॉडल है उसमें भी सुधार आएगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, as a long term investor जो है आप इस शेयर में बुलिश रह सकते हैं। और आपको अगर इस शेयर में अप पोजीशंस बनानी तो आप बना सकते हैं, क्योंकि अभी जो है कंपनी में जो इन्वेस्टमेंट होगी प्राइवेट प्लेयर के द्वारा अभी वो भी बिल्कुल क्लियर नहीं है कि किस वैल्यूएशन पे होगी। तो आप यहाँ से भी जो है एक पोजीशन इस शेयर में गाइस बना सकते हैं। तो गाइस, कंपनी तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, कंपनी जो बैंक है वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का एबिटा भी ठीक ठाक है गाइस, कंपनी के आरएसआई इंडिकेटर भी ठीक ठाक है। तो गाइस, अभी तो ये शेयर जो है आने वाले टाइम में काफ़ी खबरों में रहेगा और इसमें उसकी वजह से एक रैली हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। तो आप जो है इस शेयर पे बेट कर सकते हैं। इस शेयर में एक अपसाइड मूव जो है अभी ड्यू है, तो एक अपसाइड मूव ज़रूर इस शेयर में आएगा, जिससे आप लोगों को जो है प्रॉफिट हो सकता है। तो गाइज़, ये आपके लिए एक ठीक टाइम बना है, इस शेयर में जो है आप पोजीशंस बना सकते हैं। तो ज़रूर इस शेयर को रडार पे रखिए और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।